हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और हमारा वीडियो अंत तक देखते रहिए। फ्रेंड, मैं आपको एकदम इजी तरीके से बताऊंगी आपको कुर्ती कटिंग। यहाँ पे मैं अड़तीस इंच का चेस्ट में कटिंग करूँगी और पीछे नेक जो घूम जाती है, क्यों घूमती है उसके वजह में मैं बताऊंगी। ठीक है फ्रेंड, तो यहाँ पे डबल फोल्ड मैं कर ली हूँ। अब यहाँ पे मुझे डबल फोल्ड करने के बाद फर्स्ट यहाँ पे ड्राइंग करना है शोल्डर का। तो शोल्डर ड्राइंग करते समय आपको ध्यान रखना है कि पीछे का गला कितना रखना है। तो मुझे पीछे के गला साढ़े चार इंच रखना है, इसलिए साढ़े छः मैं रखी हूँ शोल्डर। और यहाँ आर्म होल की लेंथ मैं लूँगी छः इंच। ठीक है फ्रेंड, इस तरह से लेंथ ले लेना है आपको। उसके बाद में ये मिला लेना है छः इंच आ रहा है कि नहीं। तो नीचे की तरफ में हम और हाफ इंच कम लेंगे। तो यहाँ पे टोटल छः इंच है, इसकी नीचे हम हाफ इंच लिए हैं क्योंकि आर्म होल अंदर की तरफ होगी तो झोल नहीं आएगी। अब यहाँ अड़तीस इंच का फोर भाग लेंगे तो फोर भाग साढ़े नौ इंच आ रहा है। तो इस तरह से सीधा फीता लगा के आपको इस तरह से मार्क बनाना है सोजा। इस तरह से आपको एल साइज में आ जाएगा। तो बिल्कुल जैसे एल होती है वैसे एल की तरह ड्राइंग कर लेना है। अब इस ड्राइंग को कंप्लीट हो गई है। अब इसमें आर्म होल कैसे निकालेंगे तो देखिए फ्रेंड, ये कॉर्नर से एक इंच पे निशान लगाना है, उससे ज़्यादा नहीं क्योंकि फ्रंट के लिए है। अब इससे निशान में आपको हल्की हल्की गुलाई देते हुए मिला लेना है आर्म होल के लिए फ्रेंड। तो इससे क्या होगा कि आपका ज़्यादा झोल बनेगा नहीं। अब यहाँ अढ़ाई इंच छोड़ के ऊपर से हम नीचे की तरफ हाफ इंच लेंगे और यहाँ पे थोड़ा सा दबाव देते हुए शोल्डर को हम यहाँ पे ले लेंगे। तो ये निशान बहुत ज़रूरी है फ्रेंड। तो ये निशान कंप्लीट हो गई। अब यहाँ से हम वेस्ट के लिए लेंगे पंद्रह इंच पे, आप चाहो तो चौदह इंच पे भी ले सकते हो। तो पंद्रह इंच पे एक निशान लगा के इस तरह से वेस्ट का मैं फोर भाग लगाऊंगी, छत्तीस का नौ इंच, तो टोटल नौ इंच मैं ले लेती हूँ। तो यहाँ से सीधा निशान आपको पहले लगा लेना है। ध्यान रहे आपका वेस्ट जितना हो उसी निशान पे आपको लगाना है फ्रेंड। तो ये निशान हो गई। अब चेस्ट और वेस्ट का दोनों मिला के यहाँ इस तरह से सीधा निशान बना लेना है फ्रेंड। अब ये मार्क कंप्लीट हो गई फ्रेंड। तो अब यहाँ दोनों मिलाने के बाद आगे की तरफ हम मार्जिन लेंगे डेढ़ से दो इंच। आप चाहो तो दो अढ़ाई ले सकते हो, पर दो इंच बहुत है फ्रेंड। दो इंच यहाँ से आप ले लेना साइड से। ठीक है फ्रेंड। अब ऊपर से हम हिप के निकालेंगे तो हिप आप कितना पे निकालोगे, परफेक्ट इक्कीस इंच पे आता है फ्रेंड। अगर आपको ज़्यादा ओपन रखना है तो बीस पे रखना फ्रेंड। मैं यहाँ इक्कीस इंच पे ले ली हूँ और फीता, और यहाँ अड़तीस का फोर भाग मैं साढ़े नौ इंच पे लगाई हूँ और इस निशान को मिला देती हूँ फ्रेंड। तो इस तरह से मार्क आपको लगा लेनी है और आगे से ध्यान रहे ये मार्क आपको इस तरह लेना है कटिंग के लिए। ठीक है फ्रेंड, एक सिलाई के लिए मार्क हो गया, एक कटिंग के लिए हो गया। अब नीचे की तरफ जाइए, आपको जितना लंबाई चाहिए उतना आप लंबाई पे मार्क लगा लीजिए दो प्लस करके। ठीक है फ्रेंड, अब मैं लंबाई के निशान लगा ली हूँ। अब यहाँ पे घेर भी पूरा मैं यहाँ पे चौदह इंच का ले रही हूँ। ठीक है फ्रेंड, आपको अगर आपको कम चाहिए तो कम लगा लेना और दो निशान ज़रूर लगाना, जिससे आपको याद रहे कि अंदर फोल्ड चाक करना है, इसलिए ये निशान नीचे तक होनी चाहिए फ्रेंड। तो इस तरह से निशान देने के बाद में ये कुर्ती की कटिंग आपको इस मार्क पे कर लेना है। तो यहाँ पे कुर्ती का कटिंग मैं कर ली हूँ फ्रेंड। अब ये फ्रंट पल्ला है, आपको यहाँ पे मार्क लगा लेना है फ्रंट पल्ला का। ये आर्म होल आप इसी तरह परफेक्ट अगर कटिंग करते हैं तो पीछे की तरफ आपका गला नहीं घूमेगा और सरकेगा भी नहीं फ्रेंड। तो आपको ये बात अगर समझ में आ गई तो अच्छी बात है फ्रेंड। अब हम यहाँ पे बैक पल्ला कटिंग करेंगे। तो बैक पल्ला के लिए जो कपड़ा नीचे से बचता है उसको आपको डबल फोल्ड करके फ्रंट वाला पल्ला इसके ऊपर में बिछा के अच्छी तरह से किनारे से मिलाते हुए आपको रख लेना है। और रखने के बाद में फिर इस तरह से आपको आयरन लगा लेना है और लगा के यहाँ से कट करना है। बस आर्म होल में थोड़ा हाफ इंच एक्स्ट्रा रखना है, ज़्यादा नहीं। तो आर्म होल में सिर्फ बदलाव होती है, बाकी सब जगह एक समान कटिंग होगी फ्रेंड। तो ये बैक पल्ला कटिंग हो चुकी है फ्रेंड। अब यहाँ पे देखिए बैक मैं लिख देती हूँ पीछे वाला पल्ला पे, जिससे आपको याद रहे। ठीक है फ्रेंड, अब नेक की बारी है। तो नेक के लिए मैं यहाँ पे डायरेक्ट अढ़ाई इंच की चौड़ाई और साढ़े छः इंच मैं ले रही हूँ, क्योंकि छः इंच रेडी रखना है, साढ़े छः लेंगी इसलिए कि हाफ इंच दबाव के लिए। और इस तरह से खांचा बनाना है और इसमें आप अपना मनपसंद कोई भी गला डिजाइन बना सकते हैं। तो ये मैं आपको सिर्फ आइडिया के लिए आपको नेक के ड्राइंग बता रही हूँ, आप अपना पसंद से कोई भी ड्राइंग कर सकते हैं, पर नेक की चौड़ाई ज़्यादा मत रखना, दो से अढ़ाई इंच रखना फ्रेंड। तो बैक गला और फ्रंट गला अपना पसंद से बनाना। बाकी ये जो फैब्रिक देख रहे हैं बचा हुआ, इससे हम स्लीव कटिंग करेंगे। तो इसकी वीडियो मैं अपलोड कर दी हूँ फ्रेंड, आप लोग वहाँ से देख के सीख सकते हो नॉर्मल स्लीव कटिंग। इसलिए मैं इस वीडियो में स्लीव की कटिंग नहीं दिखा रही हूँ फ्रेंड। तो उम्मीद करती हूँ आज का ये kurti cutting अड़तीस इंच का आपको समझ में आ गया होगा। अगर कहीं पे डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगला वीडियो मैं किस टॉपिक पे डालूँ आप लोग कमेंट कर सकते हैं।